मेरे स्कूल में एक दोस्त था जूनियर एक साल, हमेशा से वो क्लास में फ़र्स्ट आने के बारे में सोचता था। उसके पेरेंट्स उसको बताते थे कि यार क्लास में फ़र्स्ट आना चाहिए, फ़र्स्ट आने से ये होगा, हम तुम्हें अच्छा देखना चाहते हैं, दिस एंड that. लेकिन वो कभी भी फ़र्स्ट नहीं आ पाता था। मुझे अपने दिल की बात वो बताता था। इवेंचुअली उसने क्लास टेंथ में मार्क्स लाने की कोशिश करी, बहुत अच्छे मार्क्स उसके नहीं आए। क्लास ट्वेल्थ में उसने मार्क्स लाने की कोशिश करी, बहुत अच्छे मार्क्स नहीं आए। कंप्यूटर साइंस से उसने बीटेक किया। उससे पूछा था मैंने कि कंप्यूटर साइंस क्यों ले रहा है, तो उसने मुझे बताया था कंप्यूटर साइंस में बहुत पैसा होता है, मुझे बहुत सारे पैसे कमाने हैं। अब पैसा कमाना भी कोई गलत बात नहीं होती है। उसने कंप्यूटर साइंस इसलिए चेज़ करी क्योंकि उसे लगा वो बहुत सारा पैसा कमाएगा। उसको पर्सनली इलेक्ट्रॉनिक्स पसंद थी, लेकिन उसने इलेक्ट्रॉनिक्स की ब्रांच नहीं ली। इवेंचुअली उसके घर की फाइनेंशियल कंडीशन और ख़राब हुई और उसकी कंप्यूटर साइंस की डिग्री करने के बाद भी उसकी जॉब नहीं लगी, उसके लिए चीज़ें ख़राब हो गई। फिर फाइनली उसने अपने बिजनेस को चेज़ किया। उसको इलेक्ट्रॉनिक्स का शौक था और इलेक्ट्रॉनिक्स की पढ़ाई से ज़्यादा उसको इलेक्ट्रॉनिक गैजेट का ज़्यादा शौक था। एट दैट पॉइंट उसके गांव में कोई भी इलेक्ट्रॉनिक का सामान वगैरह सेल नहीं कर रहा था, क्योंकि सबकी एक मेंटालिटी थी कि इलेक्ट्रॉनिक का सामान कौन खरीदेगा। उसने एक पाइपलाइन बनाई, उसने अपने बिजनेस की एक पूरी स्ट्रक्चर बनाई और उसके बाद उसने ये सारे के सारे इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स अपने गांव में बेचना शुरू करे। और जब उसने ऐसा किया तो आज की तारीख में मैं उसके पास देखता हूँ, उसके पास गाड़ी है, उसने अपना घर बनाया है, उसने सब कुछ किया है। और उसको एक सक्सेस के मकाम पर देखने के बाद मुझे बस एक चीज़ सीख के तौर पर मिली कि हमेशा सक्सेस को पाने का एक ही रास्ता नहीं होता है। आप लोग सक्सेस को अगर इस रास्ते से प्राप्त कर सकते हैं तो ये रास्ता भी एग्जिस्ट करता है, ये रास्ता भी एग्जिस्ट करता है और दूसरा रास्ता भी एग्जिस्ट करता हो सकता है। ऑल दैट मैटर्स इज आपके लिए कौन सा रास्ता सबसे ऑप्टिमल रहेगा। सब लोगों के लिए coding ऑप्टिमल रास्ता नहीं रहेगा सक्सेस को पाने के लिए। अब जिस दोस्त का एग्जांपल मैंने दिया वो कोई करोड़पति, अरबपति या फिर गूगल पे उसका नाम अगर आप लोग डाल दो तो सर्च रिजल्ट्स में नहीं आता है, लेकिन जहाँ से वो नीचे से उठकर इतने ऊपर पहुँचा, उसकी स्टोरी मुझे बहुत ज़्यादा इंस्पायर करती है और शायद आप लोगों को इतनी हार्ट टचिंग ना लगे। पर्सनली मैं उससे मिला हूँ, उसके पेरेंट्स से मिला हूँ, उससे आज भी बात होती है, तो वो जो फील आती है मुझे कि यार ये इंसान इतने ज़्यादा फेलियर्स देख चुका है, लेकिन उसके बाद भी इसने फाइनली अपने पैशन को चेज़ किया, इसने अपने ड्रीम को चेज़ किया और फाइनली एक कंप्यूटर साइंस से हटकर एक ऐसी फील्ड में आया जिसमें इसको इंटरेस्ट है और जिसमें ये अपना कैरियर बना सकता है। बहुत सारे लोग कंप्यूटर साइंस के पीछे सिर्फ इसलिए भागते हैं क्योंकि उन्हें लगता है वो coding करेंगे, वो Instagram, फेसबुक, गूगल या फिर व्हाट्सएप जैसी ऐप्स बनाकर सेल करेंगे या फिर कोई ऐसा प्रोडक्ट, एक ऐसी वेबसाइट या ऐप बना देंगे जिससे उनको करोड़ों रुपए जनरेट होना शुरू हो जाएंगे। ऐसा आइडियली पॉसिबल नहीं होता है अगर आप लोग सिर्फ इसके लिए coding करते हो। Coding कोई एक ऐसी चीज़ नहीं है जिसको आप तीन महीने चार महीने के अंदर सीख कर एक ऐसा प्रोडक्ट बना डालो, यानी कि आप जीरो पर हो और उसके बाद तीन से चार महीने सीख के आप एक ऐसा प्रोडक्ट बना डालो जो इस दुनिया ने कभी देखा ही नहीं है और जिसके लिए दुनिया जो है लाखों करोड़ों रुपए देने के लिए तैयार हो और आपको रातों रात मिलियनेयर बिलियनेयर बना दे, ऐसा कभी भी नहीं होने वाला है। इस बात को आप लोगों को समझना पड़ेगा। मेरे मुंह से बहुत सारे लोग ये बात सुनना चाहते हैं कि यार coding उन लोगों को नहीं करनी चाहिए जिनके लिए ये नहीं बनी है, और मैं आज आप लोगों को यही बात बताने के लिए आया हूँ कि अगर आपका इंटरेस्ट coding में नहीं है तो आपको coding नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अगर आप कोई ऐसी चीज़ करते हो जिसमें आपका इंटरेस्ट ही नहीं है तो आप इस चीज़ के साथ आगे नहीं बढ़ सकते, आप बहुत कम टाइम के लिए इस चीज़ को कर पाएंगे। अब आप लोगों को कैसे पता चलेगा कि coding आपके लिए बनी है कि नहीं बनी है? आप लोगों को अपने आप से एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछना है, क्या आप coding इसलिए करते हो क्योंकि आपको एक टाइम पर ऐसा लगता है कि आप बहुत सारे पैसे कमाओगे? इसका आंसर पार्शियली येस हो सकता है, क्योंकि इवेंचुअली आप जो भी काम कर रहे हो आप एक्सपेक्ट करोगे कि आप एक अच्छा लाइफस्टाइल बिताओ, आप एक बहुत ही अच्छी ज़िंदगी जियो और उसके लिए आपको मॉनेटरी बेनिफिट्स की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन आप अगर ये सोचते हो कि मेरा इंटरेस्ट ये है और मैं सिर्फ coding में इसलिए जा रहा हूँ कि coding में पैसे हैं, इसमें मुझे इतने सारे पैसे नहीं दिखते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपका बिजनेस में इंटरेस्ट है या फिर आपका कॉमर्स में इंटरेस्ट है या आपका किसी और चीज़ में इंटरेस्ट है, then there exist somebody जो कि आपको आपके एफर्ट के लिए पैसे देने के लिए तैयार है और मेहनत करके लोगों को कुछ ऐसा बिल्ड करके देना जिसकी उनको ज़रूरत है। अब उनको मालूम है कि उस चीज़ की ज़रूरत उनको है कि नहीं, ये एक दूसरा सवाल है, लेकिन अगर किसी चीज़ की उनको ज़रूरत है और आपने वो चीज़ उन तक पहुंचा दी तो इवेंचुअली वो आपको पैसा देने के लिए तैयार हो जाएंगे। फिर चाहे हम इसको जॉब पॉइंट ऑफ व्यू से ही क्यों ना देखें, आपका एम्प्लॉयर आपको पैसे देगा जब तक आपके पास ये स्किल्स रहेंगी, चाहे वो कोई भी स्किल्स हो। अगर वो स्किल डिमांड में है, अगर वो एक ऐसी स्किल है जिसमें आपका इंटरेस्ट है और ये स्किल डिमांड में भी है, तब आप उससे इवेंचुअली बहुत सारे पैसे डेफिनेटली कमा सकते हो। तो coding आप लोगों के लिए एक ऐसी चीज़ होनी चाहिए जिसको आप बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। It should be something that you definitely like and at the same time ये आपके लिए वो रास्ता भी बन सकता है जो कि आपको सक्सेसफुल बना दे, वेल्दी बना दे, रिच बना दे, आपकी रेप्यूटेशन को बढ़ा दे, एटसेट्रा। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको बताया जाता है कि यार तुम coding करो तुम्हें पैसे मिलेंगे, coding नहीं करोगे तो तुम्हें पैसे नहीं मिलेंगे, मैकेनिकल का स्कोप नहीं है, सिविल का स्कोप नहीं है, इस ब्रांच का स्कोप नहीं है, ऐसा करोगे तो ये हो जाएगा। अगर आपको उस चीज़ में इंटरेस्ट है तो आप वो चीज़ बहुत ज़्यादा टाइम तक कर सकते हो। अगर आप वो चीज़ बहुत ज़्यादा टाइम तक कर सकते हो तो आप उस चीज़ में बहुत ज़्यादा परफेक्ट होने वाले हो इवेंचुअली। और अगर आप उस चीज़ में बहुत ज़्यादा परफेक्ट होने वाले हो तो आपकी स्किल्स इस लेवल तक चली जाएंगी कि आप लोग उन स्किल्स को पकड़ के एक बहुत अच्छी चीज़ बिल्ड कर सकते हो। आपके टाइम की वैल्यू बढ़ जाएगी और जब आपके टाइम की वैल्यू बढ़ जाएगी तब आप डेफिनेटली पैसे कमाओगे, आप डेफिनेटली वेल्दी बनोगे, आप डेफिनेटली हैप्पी रहोगे, क्योंकि वो सेल्फ सेटिस्फेक्शन आप लोगों को मिलेगा और आप लोग अपनी बहुत अच्छी लाइफ लीड कर पाओगे। अब coding के बहुत सारे बेनिफिट्स ये हैं कि अगर आप एक coding जॉब में जाते हो आपको वर्क फ्रॉम होम मिल जाता है। बहुत सारी कंपनीज आज की तारीख में वर्क फ्रॉम होम दे रही हैं, जिसके कारण आप घर पे बैठ सकते हो, काफ़ी टाइम बिता सकते हो अपने लव्ड वन के साथ। लेकिन coding की कुछ ऐसी डाउनसाइड्स भी हैं जिनसे मैं आपको मिलवाना चाहता हूँ। फॉर एग्जाम्पल, आप लोग वर्क फ्रॉम होम में जितना टाइम बिताते हो एक कंप्यूटर डेस्क के सामने, वो बहुत ज़्यादा होता है इन कंपैरिजन टू जब आप ऑफिस जाते थे। बहुत सारे लोगों को हेल्थ इश्यूज होने लगते हैं, बहुत सारे लोगों को ये चीज़ टायरिंग लगने लगती है, बोरिंग लगने लगती है। कंप्यूटर स्क्रीन के सामने बैठना, एक प्रोडक्ट को बिल्ड करते रहना बहुत ज़्यादा बोरिंग हो जाता है। अगर आप लोग को ये पसंद नहीं है ऑन टॉप ऑफ that तो, तो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होने वाली है। तो coding को आप तभी चूज़ करना जब आपको लगे कि मुझे coding में इंटरेस्ट है, मैं ये चीज़ ज़िंदगी भर कर सकता हूँ, ये एक ऐसी चीज़ है जिसको लेकर मैं बैठ सकता हूँ और मुझे मज़ा आता है। फॉर एग्जाम्पल, जब मैंने coding स्टार्ट करी थी तो मेरे अंदर से एक आवाज़ आती थी, दिस इज़ समथिंग मैं अपनी ज़िंदगी में कुछ भी करूँ, this is something that I am definitely going to come back to और मैं ये करके मज़े करने वाला हूँ। मैंने अपनी coding जर्नी HTML से स्टार्ट करी थी और जब मैंने HTML में बहुत सारी चीज़ें देखी थी, CSS लगाना सीखी थी, तो मुझे इतना ज़्यादा मज़ा आया वेबसाइट्स बिल्ड करने में। मुझे ज़्यादा कुछ उस टाइम पर आता नहीं था, थोड़ा बहुत आता था, बट एट दैट टाइम मेरे अंदर से एक आवाज़ आई कि यार मैं अपनी ज़िंदगी में कुछ भी करूँ, मैं अपने स्कूल का काम करूँ, मैं चाहे कोई असाइनमेंट करूँ, कल मैं कॉलेज में भी जाता हूँ तो मैं कॉलेज में असाइनमेंट्स करूँ, कोई भी चीज़ पढ़ूँ या मैं कोई जॉब भी अगर करूँ, ये वो चीज़ है जिसको मैं डेफिनेटली करना चाहूँगा। H T M L, C S S, ये सब चीज़ें मुझे बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग लग रही हैं। ये वेबसाइट कैसे काम करती है, वेब कैसे काम करता है, इन सब चीज़ों के बारे में यार सीखना है, कंप्यूटर कैसे काम करता है। और वहीं से मुझे पता चल गया कि ये एक ऐसी फील्ड है जिसको मैं एज अ कैरियर ऑप्शन भी चूज़ कर सकता हूँ और मैंने करा भी। अब मैं आप लोगों को यहाँ पर एक बात बताना चाहता हूँ, ये आवाज़ आपको आउट ऑफ द बॉक्स नहीं आएगी कि यार आप फिफ्थ में हो, फोर्थ में हो और आपके अंदर से आवाज़ आ रही है कि भाई coding सीख ले, coding तेरे लिए बनी है। नहीं, आपको थोड़ा बहुत इनिशियली एक्सप्लोर करना पड़ेगा चीज़ों को और उसके बाद आपको चूज़ करना पड़ेगा कि क्या आपको ये चीज़ एक्साइटिंग लगती है कि नहीं लगती है। अगर आपको मालूम ही नहीं है एंड्रॉयड ऐप्स कैसे बनती हैं, कंप्यूटर कैसे काम करता है, कंप्यूटर क्या होता है, coding क्या होती है और किस तरह से वेब ऐप्स काम करती हैं, वेब कैसे काम करता है, अलग-अलग फ्रेमवर्क्स क्या होते हैं, जब आप इन चीज़ों के बारे में थोड़ा बहुत जानोगे तो आपको अपने आप पता चल जाएगा क्या ये वो चीज़ है जो आप करना चाहते हो या फिर ये वो चीज़ है जो कि आपको बोर कर देती है और आपको काम जैसी लगती है। अगर आपको coding काम जैसी नहीं लगती है और आपको उसमें मज़ा आता है, then coding is definitely for you. और अगर coding एक ऐसी चीज़ है जो कि आप 10 मिनट 5 मिनट करने के बाद ऐसा फील करने लगते हैं कि यार मैं कुछ काम कर रहा हूँ, जल्दी से इससे निजात मिले तो मैं जाकर कुछ मज़े करूँ, कुछ खेल करूँ, तो आप लोगों को थोड़ा सोचना चाहिए कि आपको coding करनी है एज अ कैरियर चूज़ या नहीं करनी है। एक बात और यहाँ पर पॉइंट करना चाहूँगा, बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने कंप्यूटर साइंस से coding करी है और वो कुछ और परस्यू करना चाहते हैं और डरते सिर्फ इसलिए हैं कि अगर वो कुछ और परस्यू करेंगे तो लोग उनसे कहेंगे यार तुम्हारे पास तो सी एस की डिग्री है, तुम ये क्या कर रहे हो। तो ऐसे भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स मेरे अपने सीनियर्स के मौजूद हैं जो कि मुझे इंस्पायर करते हैं और ये भरोसा दिलाते हैं उन लोगों के लिए जो coding नहीं करना चाहते हैं और कंप्यूटर साइंस की डिग्री लेके बैठे हुए हैं, वो भी सक्सेसफुल बन सकते हैं और वो काम करके सक्सेसफुल बन सकते हैं जो कि उन्हें पसंद हो, जिसमें उनको इंटरेस्ट आता हो। आई होप कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा और आप लोगों को कुछ चीज़ें सीखने को ज़रूर मिली होंगी। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.